आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को नियमित करने और मानदेय बढ़ाने की मांग को लेकर कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने आज कोटा में भी कलेक्ट्रेट पर धरना देकर विरोध प्रदर्शन किया। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने सरकार पर आरोप लगाया कि बीजेपी सरकार ने मानदेय बढ़ाने के लिए वादा किया था, लेकिन सरकार ने आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को राहत पहुंचाने के लिए कोई निर्णय नहीं लिया है। सालों से विपरीत परिस्थितियों में कम वेतन में काम कर रही आंगनबाड़ी कार्यकर्ता लंबे वक्त से नियमित करने की मांग उठा रही हैं। ऐसे में अब मांगे पूरी नहीं किए जाने पर देश भर में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता विरोध प्रदर्शन करेंगे। कार्यकर्ताओं की मांग है कि अब केंद्र और राज्य में बीजेपी की सरकार है। देश भर में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता मानदेय बढ़ाने की लगातार मांग कर रहे हैं। सरकार में जल्द अगर मांगे नहीं मानी तो राजधानी जयपुर और दिल्ली में आंदोलन किया जाएगा।
विधानसभा सत्र चल रहा है। इन्होंने पहले भी परमानेंट का वादा किया था बीजेपी की सरकार ने कि हमारी सरकार केंद्र में और राज्य में आती है तो हम परमानेंट करेंगे। इसी डिमांड को लेके आज हम लोग यहाँ पे बैठे हैं। एक दिवसीय धरना है हमारा। अब देखते हैं कि गवर्नमेंट क्या करती है।
क्या क्या मांगे है आपकी किस तरह?
हमारे नियमितीकरण का मांग है। हम पिछले 25 सालों से काम कर रहे हैं, जो है ना अभी तक हमें परमानेंट नहीं किया गया है।
कोलकाता में महिला रेजिडेंट डॉक्टर की हत्या के विरोध में कोटा में भी रेजिडेंट डॉक्टर्स आंदोलन की राह पर हैं। एमबीएस अस्पताल परिसर में रेजिडेंट डॉक्टर्स ने नारेबाजी कर प्रदर्शन किया और आक्रोश जताया है। रेजिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर जितेंद्र कुमार ने कहा कि कोलकाता की घटना के बाद कोटा में भी रेजिडेंट डॉक्टर्स अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। रेजिडेंट डॉक्टर्स ने कोटा के एमबीएस न्यू मेडिकल कॉलेज अस्पताल में अतिरिक्त सीसीटीवी कैमरा लगवाने और सुरक्षा गार्ड्स को तैनात करने की मांग उठाई है। रेजिडेंट डॉक्टर्स के अध्यक्ष ने कहा कि रेजिडेंट डॉक्टर्स की सुरक्षा को लेकर नया नियम जल्द लागू किया जाना चाहिए। इस दौरान कोटा के रेजिडेंट डॉक्टर्स ने कार्य बहिष्कार की भी चेतावनी दी है।
हमारे रेजिडेंट कोटा के भी साथी ये चाह रहे हैं कि जितना जल्दी हो सके हम काम से नहीं जाएंगे, क्योंकि सुरक्षा का अहम मुद्दा है। जिस तरह का जघन्य अपराध हमारी बहन के साथ कोलकाता में हुआ है, उस तरह का कोई क्राइम यहाँ क्रिएट नहीं हो। भगवान से ऐसी उम्मीद रखते हैं, प्रशासन से और सरकार से ये उम्मीद करते हैं कि हमारे वर्क प्लेस को सुरक्षित बनाया जाए।